भूत प्रेत की कहानिया सुनने में लोगों को बहुत मजा आता है और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनोंने भूतों की पस्तिति को मैसूस किया होता है लेकिन इनको देखने वालों की संख्या बहुत ही कम होती है क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर क्यों भूत हमारे सामने अपने असली रूप में नहीं आते क्यों वो सिर्फ जानवरों और बेजुबानों को ही दिखते हैं आप लोगों ने ये भी देखा होगा कि भूत की बाते अक्सर हम रात के समय में ज्यादा करते हैं क्या आप जानते हैं कि भूत अपने होने का ऐसा ज्यादता रात में ही करवाते हैं इसका कारण ये है कि रात के अंधेरे में उनकी शक्ती दिन की तुलना में दोगूना हो जाती है। रात के समय उनकी शक्तियों का प्रभाव मनुश्य पर अधिक पड़ता है। और बहुत से लोग तो भूत पर यकीन भी नहीं करते क्योंकि उन्होंने अपनी आखों से ऐसा कुछ देखा नहीं होता है। शक्तियों का आभाव सबसे पहले हो जाता है। ये बात असलियत में भी सच मानी जाती है। और जानवरों को अगर किसी आत्मा के होने का आभास होता है तो वो अजीबो गरीब आवाज में जोर जोर से रोना या भौकना शुरू कर देते हैं। आज हम आपको एक ऐसी ही कबर बताने जा रहा हैं जिसे देखकर आपके होश उड़ सकते हैं। इसकवर में एक छोटी बच्ची आराम से बैठ कर खेल रही है फिर ऐसा क्या होता है जिससे कि ये बच्ची अचाना कुर्सी से गिर जाती है और उसे जोर जोर से जटके लगने शुरू हो जाते हैं। जब लोगों ने देखा तो दातो तले उस वक्त उंगली दबा ली जब उन्होंने देखा कि लड़की के पास रखी एक गुडिया में कोई रूह आ गई है। यहां तक कि गुडिया अपना सर हिलाते हुए दिखाई देती है और घर का समान अपने आप इधर उधर बिखरने लगता है। आप देखेंगी कैसे लड़की एक कपड़े चेंज करने के दवरान एक हाथ अचानक से ट्रैल रूम में आ जाता है और सिर्क इतना ही नहीं कैसे दो लोग खारी ट्रैक पर खड़े हैं और अचानक से उनके साथ हाथसा हो जाता है। देखकर ऐसा लगेगा मानो कोई ट्रैन उनके उपर चड़ गई हो। ये हाथसा तब हुआ जब ट्रैक पूरे तरीके से खाली था। लेकिन जब वहाँ पर मौझूद लोगों ने इसे वाक्यों को दुबारा कैमरे पर देखा तो हैरान दह गए। कैमरे में उन्हें बकायदा ट्रेन आते हुई दिखाई दी और लोग समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर ये कैसे संभव है। SPN 9 Newsroom से बिनित राई के रिपोर्ट